Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज के वीडियो में काफ़ी ब्यूटीफुल से ग्रीन कलर की alia cut kurti की कटिंग और स्टिचिंग का ट्यूटोरियल मैं इस पूरे वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा आप लोग। और सावन स्पेशल सीरीज़ में आप लोग ये कुर्ती जो है ग्रीन कलर में बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिया है ये दो मीटर का ग्रीन कलर में काफ़ी ब्यूटीफुल सा प्रिंटेड कॉटन का फैब्रिक लिया है। और ये जो फैब्रिक है इसका पन्हा जो है वो काफ़ी लंबा है, तो इसका पन्हा 58 के करीब में है। तो आप लोग अगर कुर्ती बनाना चाहते हैं थोड़ा घेर में, तो आप लोग अगर 42 इंच का फैब्रिक ले रहे हैं तो तीन मीटर के करीब में लीजिएगा। मैंने ये पूरी फैब्रिक को टू फोल्ड में फोल्ड कर दिया है। फैब्रिक के लंबाई के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ जो मेरा पूरा फैब्रिक है उसको फोल्ड किया है। फैब्रिक को फोल्ड करने के बाद से यहाँ पे मैं 16 इंच पे मार्क करूँगी। ये जो मार्क मैं कर रही हूँ ये अपर बॉडी पार्ट की कटिंग के लिए, फ्रंट और बैक दोनों के लिए। तो लाइन्स को आपस में ज्वाइन करते हुए इसको हम कट कर लेंगे। हमने यहाँ फैब्रिक को कट कर लिया है। काटे हुए फैब्रिक को हम अपने चेस्ट साइज़ के अकॉर्डिंग फोर फोल्ड में फोल्ड करेंगे। तो यहाँ मैंने जो मेरा फैब्रिक है इसको मैंने फोल्ड कर लिया है। मेरा चेस्ट साइज़ जो है थर्टी सिक्स है, तो इसका मेजरमेंट नाइन पॉइंट फाइव आता है। उसमें मैं टू इंच प्लस मार्जिन रखती हूँ तो इलेवन पॉइंट फाइव आता है। अभी मैंने पूरा सेम इलेवन पॉइंट फाइव पे ही फोर फोल्ड किया है। अब यहाँ पे अपने बॉडी के अकॉर्डिंग मेजरमेंट लेंगे यहाँ पे, तो सेवन इंच मैंने शोल्डर के लिए लिया है। आपको भी सेम लेना अगर आपका शोल्डर फोर फोर्टीन इंच का है तो। मैंने आर्म होल के लिए भी सेवन इंच पे डाउन लिया है, क्योंकि मुझे कुर्ती को अपने लूज रखनी है थोड़ी, बिल्कुल भी एकदम फिटिंग की नहीं रखनी है। अब चेस्ट के लिए मैं यहाँ पे नाइन पॉइंट फाइव पे मार्क कर रही हूँ। नाइन पॉइंट फाइव मार्क करने के बाद से टू इंच की लूजिंग लूँगी मैं। चेस्ट की मार्किंग हो गई है हमारी कंप्लीट। इसके बाद हम वेस्ट की मार्किंग करेंगे। तो मेरा वेस्ट साइज़ थर्टी टू है, थर्टी थ्री है, तो यहाँ पे मैं eight point two five mark करूँगी। अगेन मैं टू इंच की लूजिंग लूँगी। जो भी हमने पॉइंट्स बनाई है उनको आपस में एक स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देंगे। एंड इसके बाद से हम नेक का मेजरमेंट लेंगे। तो नेक के लिए मैंने यहाँ पे तीन इंच लिया है, आप चाहें तो साढ़े तीन इंच भी ले सकते हैं, क्योंकि आ, मुझे थोड़ा नेक बहुत ज़्यादा डीप नहीं रखना था, बहुत ज़्यादा चौड़ा नहीं रखना था, इसके लिए मैंने तीन इंच लिया है। अभी यहाँ पे हम हाफ इंच डाउन कर देंगे शोल्डर को। डाउन करने के बाद से जो नेक पे हमने मार्क किया था उसको हम स्ट्रेट लाइन से जोड़ देंगे। एंड इसके बाद से जो हमारा आर्म होल है वो साढ़े छः इंच बचा है, तो उसका हाफ करेंगे। हाफ करने के बाद से जहाँ हाफ आ रहा है उसको वहाँ से हम अंदर की तरफ हम हाफ इंच इनसाइड के लेंगे। यहाँ पे हम अपने फ्रंट आर्म होल का डीप देंगे, हाफ इंच अंदर की तरफ लेते हुए यहाँ हम राउंड शेप देते हुए अपने फ्रंट आर्म होल का डीप बना देंगे। सेम जो हमारा लाइन बना हुआ था आर्म होल का उसी पे राउंड देते हुए हम बैक के लिए राउंड दे देंगे आर्म होल का। एंड इसके बाद से जो ये हमने मार्क किया है इसको हम सेम टू सेम जैसा हमारा मार्क है उसी अकॉर्डिंग कट कर लेंगे।
आप आप लोग हमेशा ध्यान रखेंगे कि सबसे पहले जो आर्म होल की कटिंग होती है वो बैक आर्म होल की कटिंग होती है, फ्रंट की कभी भी पहले नहीं होती है। तो और जहाँ पे हमने फिटिंग के लिए जो लाइंस ली थी दो इंच मार्जिन का, वहाँ पे मैंने छोटे से कट्स लगा लिए हैं ताकि फिटिंग करने में ईजी रहे। अब हम फ्रंट और बैक पैनल को अलग अलग कर लेंगे। अब यहाँ पे ये हमारा फ्रंट पैनल है, फ्रंट पैनल की सबसे पहले कटिंग होगी। तो यहाँ पे alia cut kurti कट करने के लिए नीचे जो हमारा सेंटर फ्रंट साइड है वहाँ पे फोर इंच निशान लगाएंगे और जहाँ तक हमारा वेस्ट का साइज़ है वहाँ तक इसको क्रॉस लेते हुए एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब ये जो लाइन हमने ड्रॉ की है इसको हम कट कर लेंगे। सेम वहीं से हमारा जो नीचे का फ्लेयर है वो ज्वाइंट होगा। एंड इसके बाद से हम नेक की कटिंग करेंगे। तो नेक की कटिंग करने के लिए मैं यहाँ पे एट इंच पे मार्क करूँगी। एट इंच पे मार्क करने के बाद से जो हमारा थ्री इंच वाला साइड था वहाँ से और एट इंच पे एक वी शेप देते हुए ज्वाइन कर लेंगे एंड इसको भी हम कट कर लेंगे। ये हमारे नेक की कटिंग हो गई। नेक की कटिंग करने के बाद से हमने जो आर्म होल फ्रंट में डीप देना होता है, हम आर्म होल का डीप दे देंगे। अब हमने बैक पार्ट में नेक की कटिंग करनी है, तो इसके लिए मैं जो नेक की लंबाई है वो तीन इंच लूँगी और डेप्थ भी तीन इंच पे ही लूँगी और इसको राउंड शेप दे दूँगी। राउंड शेप देने के बाद से अब हम इसको कट कर लेंगे। तो ये हमारे बैक की कटिंग हो गई है।
इसके बाद हम स्लीव की कटिंग करेंगे। तो बचे हुए फैब्रिक को हमने फिर अगेन फोर फोल्ड कर लिया है और तेरह इंच पे मार्क करते हुए कट कर लिया है। तेरह इंच पे मार्क करने के बाद से जो मेरे पास फैब्रिक बचा है उससे हम पैनल की कटिंग करेंगे। बट अभी हमने जो फैब्रिक कट किया है उसको हम अपने स्लीव के अकॉर्डिंग, यानी कि जो हमारा चेस्ट साइज़ है उसमें से माइनस वन इंच करते हुए जो हमने मार्जिन लिया था टू इंच का, उसको भी इसमें ऐड करके ये हमारा मेरा आएगा टेन इंच के करीब में फोर फोल्ड पे। तो ये मैंने टेन इंच पे फोर फोल्ड में फोल्ड कर लिया है। अब साढ़े तीन इंच डाउन जाऊंगी एंड दो इंच जो हमारा मार्जिन का था उसको साइड में करते हुए हम स्लीव के अकॉर्डिंग राउंड शेप दे देंगे। एंड इसके बाद से फ्रंट और बैक के लिए, फ्रंट के लिए मैंने डीप हाफ इंच दिया है एंड बैक के लिए सेम नॉर्मल रहेगा। सेवन इंच नीचे हमने लिया है स्लीव की गोलाई। अब इसको हम आपस में लाइन्स को ज्वाइन करते हुए कट कर लेंगे। फ्रंट के लिए हमने डीप यहाँ पे कट कर लिया है। अभी हम स्लीव साइड से भी स्लीव्स की कटिंग कर देंगे। स्लीव की कटिंग हमारी कंप्लीट हो गई है। एंड अगेन हमारे पास ये जो बचा हुआ फैब्रिक था इसमें हमें फ्रंट के लिए जो है चार इंच ऊपर की तरफ रखना है एक्स्ट्रा। तो वो चार इंच छोड़ते हुए जो हमारा बचा हुआ फैब्रिक है उसको डबल फोल्ड में फोल्ड कर लेंगे। डबल फोल्ड में फोल्ड करने के बाद से इसको हम सेंटर से कट करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा दोनों साइड का फ्रंट और बैक का पैनल। अभी चार इंच जो हमने एक्स्ट्रा यहाँ पे छोड़ रहे हैं इसकी कटिंग कैसे करनी है मैं आपको इसके बाद बताऊंगी। तो अभी हमारी जो फैब्रिक की है उसकी कटिंग हो गई है एंड इसकी जो लंबाई आ रही है पूरी ट्वेंटी सिक्स आ रही है।
जिससे हमारी कुर्ती का लंबाई टोटल रेडी होने के बाद फोर्टीन फोर्टी इंच का होगा। अभी जो ये हमारा फ्रंट का हिस्सा है जो बचा था, इसमें हमने जो साइड वाला हिस्सा है, जो सेंटर साइड वाला हिस्सा है, उस पर हमने फोर इंच डाउन करना है, फोर इंच पे मार्क करना है, दो इंच साइड में छोड़ते हुए एंड इसको क्रॉस करते हुए सेंटर फ्रंट से एक लाइन ड्रॉ कर लेना है। अभी ये लाइन को हमने कट कर देना है एंड जो सेंटर वाला हिस्सा है उस पर हम एक छोटा सा कट लगा देंगे एंड सेम यही हिस्सा जो है जो हमने फ्रंट में डीप किया था इस पे जुड़ेगा। तो सेंटर वाले हिस्से को सेम ऐसे ही रख के हमने इसमें छोटी छोटी प्लेट्स देते हुए जोड़नी है। अभी हमने नेक की फिनिशिंग के लिए नेक पट्टियों की कटिंग करनी है। तो हमारे पास बचा हुआ फैब्रिक था उसको डबल फोल्ड में फोल्ड करने के बाद से डेढ़ इंच नीचे की तरफ छोड़ते हुए जैसे हमने नेक को काटा था पहले सेम उसी हिसाब से हमने इस फैब्रिक को भी कट कर लेना है नेक के अकॉर्डिंग। एंड बाकी जो हमने नेक कटने करने के बाद से नेक का जो शेप है उस पर डेढ़ इंच या एक इंच को छोड़ते हुए सेम वैसे ही कट कर लेना है। एंड मैं आपको बता देती हूँ ये कैसे ज्वाइंट होगा। तो जो हमारी पट्टी है उसको उल्टे साइड में रखते हुए इसको हम जोड़ेंगे, इस पर एक सिलाई लगाएंगे। सेम अभी हम ऐसे ही बैक के लिए भी कटिंग करेंगे। तो बैक के लिए जो हमारे पास फैब्रिक बचा हुआ है उसको सेंटर फ्रंट से रखते हुए डेढ़ इंच का हिस्सा छोड़ते हुए सेम राउंड शेप में कट कर लेंगे। कट करने के बाद से हमने अगेन जैसे डेढ़ इंच हमने पिछले फ्रंट नेक में कट छोड़ा था वैसे ही डेढ़ इंच इसमें भी छोड़ देना है। अभी इसको भी सेम हम फैब्रिक की सीधी साइड और पट्टी की उल्टी साइड रखते हुए एक सिलाई लगाएंगे।
ये हमारे पास लेस है गोल्डन कलर में, जिसका यूज हम कुर्ती की डिज़ाइनिंग के लिए करेंगे। बैक में हमने हाफ इंच पे सिलाई लगा ली है। सिलाई लगाने के बाद छोटे छोटे कट्स लगाएंगे। कट्स लगाने के बाद हम इसको पलट लेंगे। पलटने के बाद एक प्रेस लगाने के बाद से हम इस पे ऊपर से लेस लगाते हुए सिल लेंगे। सेम हमने फ्रंट में भी हाफ इंच लेते हुए सिलाई की है वी नेक के हिसाब से। छोटे छोटे कट्स लगाने हैं, कट्स देख के लगाने हैं ताकि फैब्रिक ना कटे। एंड इसको पलटने के बाद एक इस पर प्रेस लगा लेंगे। प्रेस लगाने के बाद ये बैठ जाएगा एंड एक छोटी सी सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने के बाद ये हमारा जो नेक है एकदम परफेक्टली बैठ गया है इस पर। अभी हम इसमें जो हमारा पैनल है, जो फ्रंट की जो कलियाँ जो हमने फ्रिल बनानी है चून, उसमें छोटी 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 प्लेट्स डालते हुए दोनों साइड से ही हम जोड़ लेंगे। बस इतना ध्यान रखना है जो हमने साइड में मार्जिन लिया था वहाँ पे हमें चून या कली या प्लीट्स जो भी आप बोलते हैं वो नहीं बनानी है, साइड में दो इंच छोड़ देना है। एंड सेम ऐसे ही बैक में भी दो इंच छोड़ते हुए पूरे में ही छोटी छोटी प्लेट्स बना के उसको पैनल में अटैच कर देना। तो ये हमारा बैक का पैनल है जो हमने अच्छे से इसमें जोड़ लिया है। इसमें से बैक में नेक पे लेस लगाना है और आप चाहें तो पीछे लगा सकते हैं जहाँ पे हमने छोटी छोटी प्लेट्स बनाई है वहाँ पे, एंड नीचे भी फोल्ड करके उस पर भी लेस लगानी है। तो ये हम एट लास्ट में करेंगे जब हमारा पूरा जो आलिया कट कुर्ता है वो रेडी होने के बाद सेम फ्रंट हमने लेना है। फ्रंट में भी मैंने देखिए छोटी छोटी प्लेट्स बना ली हैं एंड कितनी ब्यूटीफुल सी एकदम बन के निकली है। एंड इसमें हमने लेस लगाना है तो पहले हम वी नेक जहाँ बनाया वहाँ लगाएंगे, देन हमने जो कट दिया है वहाँ पे लगाएंगे। अभी हमने ये स्लीव लिया है, स्लीव के लिए मैंने ये पूरा फैब्रिक लिया है, बारह इंच का है। इसको अलग से हम दो हिस्से में कट करेंगे।
दो हिस्से में कट करने के बाद से ये फैब्रिक जो हमारा है, इसको स्लीव पे डबल फोल्ड करने के बाद से इस पर एक सिलाई लगाएँगे एंड इसको एक बो के अकॉर्डिंग चेंज करते हुए छोटी सी चून लेके लगाएँगे। अभी ये मेरा बैक का पैनल है, सेम इसमें हमने लेस लगा ली है, फ्रंट में भी लेस लगा ली है। अब हम शोल्डर ज्वाइंट करेंगे। शोल्डर हमने ज्वाइंट कर लिया है। इसके बाद हमने इस पर स्लीव लगानी है। तो स्लीव देखिए हमने रेडी कर लिया अच्छे से। स्लीव में हमने नीचे जो हमने एक पतली सी स्ट्रिप बनाई है उसको जोड़ने के लिए, तो इस पर हमने दो इंच पे स्ट्रिप को कट कर लिया है। दो इंच पे कट करने के बाद से अभी हमने यहाँ सेंटर लेना है स्लीव का, ऊपर से एक सिलाई लगानी है दबा के एंड फिर अगेन नीचे से भी एक सिलाई लगानी है, जिससे जो एक स्टाइल हो जाएगा, एक डिज़ाइन तैयार हो जाएगा। अभी हमने शोल्डर ज्वाइंट कर लिया है। स्लीव ज्वाइंट करेंगे। स्लीव ज्वाइंट करने के लिए हम दोनों तरफ से ही स्लीव को रखते हुए अपने स्लीव के अकॉर्डिंग इसको पूरा आपस में ज्वाइंट कर लेंगे। ये देखिए हमने स्लीव की काफ़ी अच्छी सी डिज़ाइन बना ली है। स्लीव ज्वाइंट करने के बाद से अब हम फैब्रिक को आपस में बराबर रखते हुए इस पर फिटिंग की एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो फिटिंग के लिए मैंने मार्जिन दो इंच रखा था, पर मैं फिटिंग डेढ़ इंच पे करूँगी क्योंकि मुझे कुर्ती जो है आलिया कट ये लूज चाहिए थोड़ी, तो इसलिए आप चाहें तो दो इंच पे भी आप फिटिंग लेके अपने फिटिंग के अकॉर्डिंग सिल सकते हैं, बट मैं यहाँ पे थोड़ा सा लूज रखूँगी। तो सेम मैंने डेढ़ डेढ़ इंच पे पूरा मार्क करते हुए एक लाइन ड्रॉ किया था एंड उसी डेढ़ इंच पे मैंने सिलाई लगा ली है। नीचे की तरफ लाते हुए उस सिलाई को आप हाफ इंच कर देंगे। अभी नीचे जो हमने जो कॉर्नर है, जो बॉर्डर है, उसको फोल्ड करना है। इस बॉर्डर को फोल्ड करने के बाद से इस पर हम सेम लेस जो हमने नेकलाइन पे लगाई है वो इस पे लगा ली है। आपने भी इसी तरह लगा लेना है अगर आपको लगाना है तो, नहीं लगाना है तो आप इसको छोड़ भी सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। ऐसे भी कुर्ती काफ़ी ब्यूटीफुल दिखेगी। हमारी कुर्ती जो है वो तैयार हो गई है। स्लीव की डिज़ाइन भी काफ़ी ब्यूटीफुल सी बन के तैयार हुई है। एंड अब हमने इस पर हैंडवर्क करना है थोड़ा सा, तो इसके लिए मैंने सीक्वेंस लिए हैं मीडियम साइज़ के एंड छोटे से जो ग्लास बीड्स होते हैं वो लिए हैं। इसको हमने बस निडल से अंदर टक करना है। पहले हमें एक सीक्वेंस लेनी है एंड उसमें एक बीड लेनी है। बीड लेने के बाद से हमें बीड के अंदर नहीं, सिर्फ सीक्वेंस के अंदर से निडल को अंदर की तरफ डालना है और बाहर की तरफ निडल को खींच लेना है, जिससे हमारा ऐसा ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन बनके तैयार हो जाएगा। मैंने ये डिज़ाइन पूरे नेक पे और जो हमारा वेस्ट एरिया है वहाँ भी बनाया है। तो आप लोग सेम ऐसे ही बना सकते हैं या फिर आप लोग कुछ और बना सकते हैं, या फिर आप लोग ये डिज़ाइन अलग से सीखना चाहते हैं सिंपली कि मैंने कैसे बनाया है, तो मैं अलग से एक वीडियो अपलोड कर दूंगी दिखा के कि कैसे मैंने इस पर ये बनाया है। बाकी भी एम्ब्रॉयडरी की वीडियोज़ अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं, आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं अपलोड करती रहूँगी। सो फाइनली हमारी कुर्ता बन के तैयार हो गया है। आप लोग को आज का ये सावन special Alia cut kurti green colour में कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइएगा। एंड काफ़ी आसान तरीके से मैंने ये ट्यूटोरियल आप लोग के बीच में शेयर किया है आप लोग के साथ, तो आप लोग मुझे कमेंट कर सकते हैं नेक्स्ट मैं कौन सा ड्रेस बनाऊँ या कौन सा ड्रेस आप लोग के साथ साझा करूँ, तो मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाय।